शिव विवाह की यह बात आप नहीं जानते होंगे, तो आज हम आपको बताते हैं शिव का विवाह कैसे हुआ। भगवान शिव और पार्वती की शादी बड़े ही भव्य तरीके से आयोजित की जा रही थी। पार्वती की तरफ से कई सारे उच्च कुलों के राजा, महाराजा और शाही रिश्तेदार शादी में शामिल हुए, लेकिन शिव की ओर से कोई भी रिश्तेदार नहीं था, क्योंकि वह किसी भी परिवार से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। जब शिव और पार्वती का विवाह होने वाला था तो एक बड़ी सुंदर घटना हुई। उनकी शादी बहुत ही भव्य पैमाने पर हो रही थी। इससे पहले ऐसी शादी कभी नहीं हुई थी। शिव जो दुनिया के सबसे बड़े तेजस्वी प्राणी थे, एक दूसरे प्राणी को अपने जीवन का हिस्सा बनाने वाले थे। उनकी शादी में बड़े से बड़े और छोटे से छोटे लोग शामिल हुए। सभी देवता वहाँ मौजूद थे, साथ ही असुर भी वहाँ पहुँच गए। आमतौर पर जहाँ देवता जाते थे वहाँ असुर जाने से मना कर देते थे और जहाँ असुर जाते थे वहाँ देवता नहीं जाना चाहते थे। शिव पशुपति हैं तो सभी जीवों के देवता भी हैं। सारे जानवर, कीड़े मकोड़े और सारे जीव जंतु उनकी शादी में उपस्थित हुए। यहाँ तक कि भूत, पिशाच और विक्षिप्त लोग भी उनके विवाह में मेहमान बनकर पहुँच गए। यह एक शाही शादी थी, एक राजकुमारी की शादी हो रही थी, इसलिए विवाह समारोह से पहले एक अहम समारोह होना था। वर वधु दोनों ही वंशावली घोषित की जानी थी। एक राजा के लिए उसकी वंशावली सबसे अहम चीज़ होती थी और जो उसके जीवन का गौरव होता था। पार्वती की वंशावली का बखान खूब धूमधाम से किया गया। यह कुछ देर तक चलता रहा। आखिरकार जब उन्होंने अपने वंश के गौरव का बखान ख़त्म किया तो वे उधर मुड़े जिधर वे शिव बैठे हुए थे। सभी अतिथि इंतजार करने लगे कि वर की ओर से कोई उठकर शिव के वंश के गौरव के बारे में बताएगा, मगर किसी ने एक शब्द नहीं कहा। और वधू का परिवार ताज्जुब करने लगा, क्या उसके खानदान में ऐसा कोई नहीं है जो खड़े होकर उसके वंश की महानता के बारे में बताए? मगर वहाँ वाकई ही कोई नहीं था। वर के माता पिता, रिश्तेदार या परिवार से कोई भी वहाँ नहीं था, क्योंकि उनके परिवार में कोई था ही नहीं। वह सिर्फ अपने साथियों और गणों के साथ ही वहाँ आए थे, जो विकृत जीवों की तरह दिखते थे। वे इंसानी भाषा तक नहीं बोल पाते थे और अजीब सी बेसुरी आवाज़ें निकालते थे। वे सभी नशे में चूर और विचित्र अवस्थाओं में लग रहे थे। फिर पार्वती के पिता पर्वतराज ने शिव से अनुरोध किया, कृपया अपने वंश के बारे में कुछ बताएं। शिव कहीं शून्य में दिखते हुए चुपचाप बैठे हुए थे। वे ना तो दुल्हन की ओर देख रहे थे और ना ही शादी को लेकर उनके अंदर कोई उत्साह नजर आ रहा था। बस वे अपने गणों से घिरे हुए बैठे थे और शून्य में घूर रहे थे। वधु पक्ष की ओर से लोग बार बार उनसे सवाल पूछ रहे थे, क्योंकि वे अपनी बेटी की शादी एक ऐसे आदमी से नहीं करना चाहते थे जिसके वंश का कोई अता पता ना हो। उन्हें जल्दी थी क्योंकि शादी के लिए शुभ मुहूर्त तेजी से निकला जा रहा था, मगर शिव मौन थे। समाज के लोग, कुलीन, राजा महाराजा, पंडित सभी घृणा से शिव की ओर देखने लगे और फुसफुसाहट शुरू कर दी। इसका वंश क्या है, ये क्यों नहीं बोल रहा है? हो सकता है इसका परिवार किसी नीच जाति का हो और अपने वंश के बारे में बताने में इसे शर्म आ रही हो। फिर नारद मुनि जो उस सभा में मौजूद थे, उन्होंने यह सब तमाशा देखकर अपनी वीणा उठाई और उसकी एक तार खींचते रहे। वे लगातार एक धुन बजाते रहे, टुन टुन टुन। इससे खींचकर पार्वती के पिता पर्वतराज अपना आपा खो बैठे। ये क्या बकवास है? हम वंश की वंशावली के बारे में सुनना चाहते हैं, मगर ये कुछ नहीं बोल रहा। क्या मैं अपनी बेटी की शादी कैसे आदमी से कर दूं? और आप ये खिंचाने वाला शोर क्यों कर रहे हैं? क्या इसका कोई जवाब है? नारद ने जवाब दिया, वर के माता पिता नहीं हैं। राजा ने पूछा, क्या आप ये कहना चाहते हैं कि वह बिना माता पिता के बारे में नहीं जानता है? नारद ने सभी को बताया कि भगवान स्वयंभू हैं। नहीं, इनके माता पिता ही नहीं हैं, इनकी कोई विरासत नहीं है, इनका कोई गोत्र नहीं है, इसके पास कुछ नहीं है, इनके पास अपने खुद के अलावा कुछ नहीं है। पूरी सभा चकरा गई। पर्वतराज ने कहा, हम ऐसे लोगों को जानते हैं जो अपने पिता या माता के पिता के बारे में नहीं जानते। ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति हो सकती है, मगर हर कोई किसी न किसी से जन्मा है। ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी के माता पिता हो ही ना? नारद ने जवाब दिया, क्योंकि यह स्वयंभू हैं, इन्होंने खुद ही रचना की है। इनके ना तो पिता हैं और ना ही माता, इनका ना कोई वंश है और ना ही कोई परिवार। यह किसी परंपरा से भी ताल्लुक नहीं रखते हैं और ना ही इनके पास कोई राज्य है। इनका ना कोई गोत्र है और ना ही कोई नक्षत्र, ना कोई भाग्यशाली तारा इनकी रक्षा करता है। यह सब इन चीज़ों से परे हैं। यह एक योगी हैं और इन्होंने सारे अस्तित्व को अपना एक हिस्सा बना लिया है। इनके लिए सिर्फ एक वंश है, ध्वनि। आदि शून्य प्रकृति ने जब अस्तित्व में आई तो अस्तित्व में आने के पहले एक चीज़ थी, ध्वनि। इनकी पहली अभिव्यक्ति एक ध्वनि के रूप में हुई थी। यह सबसे पहले एक ध्वनि के रूप में प्रकट हुए, उसके पहले ये कुछ नहीं थे। यही वजह है कि मैं लगातार तार खींच रहा हूँ और एक ही धुन बजा रहा हूँ। यह सुनकर पार्वती के पिता पर्वतराज और मेहमानगण स्तब्ध रह गए और चुपचाप शिव की ओर देखने लगे। आगे हम जानेंगे भगवान शिव से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें। आप शिव गाथा से जुड़े रहिएगा।